Exam Worrier के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। अब हम डिस्कस करेंगे पेपर फर्स्ट का फर्स्ट LANGUAGE- ENGLISH के क्वेश्चंस को। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही शेयर कर दें। पेपर फर्स्ट के SECOND LANGUAGE- ENGLISH को हमने डिस्कस कर दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो देख के अपने आंसर वहाँ कमेंट बॉक्स में बताएं कि कितने सही हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन यहाँ का जो थर्टी वन क्वेश्चन है, ठीक है, वो है डिप्थोंग is a, diphthong हमारे क्या है, अ वावल ग्लाइड्स और मिक्स्ड वावल साउंड है। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। थर्टी टू क्वेश्चन देखो, a teacher engages her learner in a fun activity before learning a new lesson. The purpose of this activity is to is to motivate and energize the learner. Option D क्या है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following method ensure participation of more students in a language class. तो जो इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन ए मेरे यहाँ से ठीक है, कमेंट बॉक्स में आपका आप अपना कमेंट आंसर बताने कि इसका आंसर क्या है। ठीक है, तो मेरे हिसाब से ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखो question number thirty four, a twelve year old child enjoys using puns. This enjoyment indicate that he has metalinguistic awareness. Option इसका हो जाएगा ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब थर्टी फाइव देखो, थर्टी फाइव का है, यहाँ पर हमारा क्या है, ईडियम है, don't mix with the bad hatch. तो यहाँ पर बैड हैच का मतलब है people of bad character, that is option A क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब थर्टी सिक्स क्वेश्चन देखो, tempestuous behaviour would not yield much in any place. तो हमें इसका एंटोनियम बताना है कि इसका टेम्पेस्टुअस का हमारे क्या है एंटोनियम बताना है। तो इसका जो ऑप्शन होगा ऑप्शन वन क्या हो जाएगा, that is relaxed. Option A क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखो थर्टी सेवन का, थर्टी सेवन में हमें मॉडल वर्ब बनना है। ठीक है, what time does the plane leave, तो what time does the plane leaves, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब हमें यहाँ पर सुटेबल कंजंक्शन बनना है। तो our hoard is little dash our heart are great, लेकिन हमारे क्या यहाँ ऑप्शन क्या हो जाएगा, option C that is but our heart are great, option C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। थर्टी नाइन क्वेश्चन देखो यहाँ पर है, वन वर्ड से रिलेटेड है, one who abandoned his religion faith, religious faith, तो इसका इसको कहते हैं अपोस्टेट, ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखो थर्टी नाइन था, अब फोर्टी देखो, फोर्टी क्वेश्चन है, यहाँ पर हमें अंडरलाइन वर्ड का हमारा नियरेस्ट मीनिंग बतानी है। ठीक है, Mohinder Amarnath had a penchant for hook shot. तो देखो पेंचेंट मतलब होता है लाइकिंग, मतलब स्ट्रॉन्ग लाइकिंग होना, मतलब इंक्लिनेशन। तो इस ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो फोर्टी वन है, सेलेक्ट द इनकरेक्टली स्पेल्ड। तो ठीक है, जो हमें इनकरेक्टली स्पेल्ड हमें बताना है। देखो हमारे यहाँ पर पहला तो ठीक है एंटरप्रेन्योर की स्पेलिंग बिल्कुल ठीक है, लेकिन मेंटेनेंस में ई नहीं आता है, ए आ, ए आता है, तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है हमें यहाँ पर करेक्टली स्पेल्ड बताना है। ठीक है, तो देखो जो इसका करेक्टली स्पेल्ड है वो है Amateur, A M A T U R E, that is option B इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। अब देखो क्वेश्चन नंबर 43 है, हमें यहाँ पर बताना है, स्पीच बतानी है, ठीक है। The phone rang loudly, ring ring ring, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन सी है, ठीक है, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट क्वेश्चन है, जो कि मैंने जो भी हमारे यहाँ पर प्रैक्टिस सेट कराए थे उसमें मैंने ये वाले क्वेश्चन बहुत कराए हैं, ठीक है। तो वही क्वेश्चन यहाँ है हमारा पूछा गया है। क्वेश्चन 44 है, I said to him why are you working so hard. तो देखो यहाँ पर क्या होगा, इसका जो ऑप्शन 1 क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। I asked him why he was working so hard, तो ऑप्शन 1 क्या है, इसका करेक्ट आंसर है। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 45 देखो, एक्टिव और पैसिव वॉइस से, ये भी मैंने अपने यहाँ प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन कराए हुए हैं ऐसे क्वेश्चन, ठीक है। तो देखो 45 है, they will rebuild the entire block, तो इसमें जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट बन जाता है। द एंटायर और विल है तो विल मॉडल है, मॉडल विल बी रिबिल्ट हो जाएगा। The entire block will be rebuilt, that is option D इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा 45 का, ठीक है। अब 46 क्वेश्चन देखो यहाँ पर हमें बनना है, ठीक है, यह भी हमारा फिल इन द ब्लैंक है। In a, in recent decades the efficiency of the United State United Nation dash by growing number of countries, तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा has been, uh, questioned by a number of countries, growing number of countries, that is option C क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, ठीक है, 46 का सी क्या है, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर 47 देखो, the Etruscan who dash a great part of Italy about 900 B C dash from Asian Asia Minor, तो देखो जो इसका करेक्ट आंसर होगा the Etruscan who colonized, colonized a great part of Italy about 900 B C had originally came from Asia Minor, option A क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 47 का, ठीक है। 48 का देखो यहाँ पर हमारा एडजेक्टिव बनना है, सुटेबल एडजेक्टिव बनना है, ठीक है। I am dash that my friend is coming to see me, देख, देखो यहाँ पर हमारे क्या हो जाएगा, I am happy, option C क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा I am happy that my friend is coming to see me, तो 48 का हमारा हो जाएगा सी। अब देखो 49 से 53 तक हमारा एक पैसेज दिया है जो कि रिलेटेड है महाराणा प्रताप से रिलेटेड, ठीक है। तो देखो इसके सीधे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, पैसेज आपने पढ़ा होगा तो कमेंट बॉक्स में इनके आंसर भी आप भी मेंशन करना, ठीक है, कि आपने इनके आंसर क्या लगाए हुए हैं वहाँ पर पेपर में। तो ठीक है, पहला क्वेश्चन है Maharana Pratap become a synon-, synonyms for, तो ठीक है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा that is option C valour sacrifice and patriotism, ठीक है, ऑप्शन सी क्या है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब क्वेश्चन नंबर 50 देखो, difficulties in the way of the king of Mewar was, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, it's small area and small population. तो ऑप्शन बी क्या है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 51 देखो, Rana Sanga reputation went beyond Rajasthan to Delhi, option A क्या है इसका करेक्ट आंसर है। जो 52 को क्वेश्चन है इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना। तो ठीक है, आपने वहाँ पर क्या है यहाँ पर, अ, इसका करेक्ट आंसर मेंशन किया है पेपर में, तो ठीक है कमेंट बॉक्स में इसका आंसर मुझे देना, ठीक है। अब है 53 क्वेश्चन देखो, during the reign of Rana Kumbha literature and art also progressed, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ पर दिया हुआ है, तो ठीक है, तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 53 का। अब 54 से 58 में हमारे एक पोएम दिया है जो कि 11th क्लास की पोएम है ये हमारी, ठीक है। तो इससे रिलेटेड हमारे क्या है क्वेश्चंस हैं। तो देखो पहला क्वेश्चन है with whom has the goldfinch has been compared, तो किससे कंपेयर्ड करा है as a to a lizard, option C क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 55 क्वेश्चन देखो, what happen to a Lebanon when the goldfinch flies away, तो ठीक है, जो मुझे इसका एक्यूरेट आंसर है, अ, ऑप्शन ए या ऑप्शन डी में मुझे क्या है इसमें कन्फ्यूज़न है, तो आप बताने कि आपने इस, इसका आंसर क्या मेंशन कर रखा है, तो ठीक है। अब है 56 question, find one example of simile in the poem, तो उसे हमारे सिमिली बताना है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, अ, सिल्क एज अ लिजर्ड हो जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है 57, find one example of personification in the poem, तो पर्सोनिफिकेशन का जो हमारे एग्जाम्पल है वो है the whole tree trembles and thrill, that is option B क्या है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 58 क्वेश्चन है, इसमें हमें बताना है वन एग्जांपल ऑफ एलिट्रेशन जो यूज़ करा है हमारा पोएम में, जो एलिट्रेशन यूज़ करा है वो है option C that is September sunlight, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 59 क्वेश्चन देखो, a teacher does not tell और interpret whether the answer is correct और not in the testing activity. जब टेस्ट होता है तो हमें टीचर बताती नहीं है आंसर गलत है या सही है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट और जो कि लास्ट क्वेश्चन है, in reading scanning refer to, reading में जो स्कैनिंग रेफर्ड होती है examining everything closely and minutely, तो डेट इज़ मेरे हिसाब से ऑप्शन बी क्या है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ठीक है, तो ये था हमारा, अ, लैंग्वेज फर्स्ट इंग्लिश का पेपर फर्स्ट का। तो पेपर, अ, फर्स्ट का हमारे लैंग्वेज सेकंड मैंने यहाँ ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, तो आप उसको भी जाकर देख सकते हैं और हम अपने आंसर मैच कर सकते हैं कि आपके आंसर कितने सही हैं। तो अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।